छात्रों नमस्कार। आज हम बात करेंगे फिरोज तुगलक की। फिरोज तुगलक तुगलक वंश का तीसरा महत्वपूर्ण शासक था, जिसने तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी तक दिल्ली सल्तनत पर शासन किया। फिरोज तुगलक तुगलक वंश के संस्थापक गयासुद्दीन के भाई रज्जब का पुत्र था और इससे पहले शासक मोहम्मद तुगलक का चचेरा भाई था। फिरोज का जन्म 1309 ईस्वी में पंजाब में हुआ था। उसका पिता गयासुद्दीन का छोटा भाई रज्जब था। वह भट्टी राजपूत महिला से उत्पन्न हुआ था। उसकी माता अबोहर के राजा रणमल की पुत्री थी। गाजी तुगलक को दीपालपुर की सूबेदारी के समय जब इस राजपूत कन्या के सौंदर्य का पता चला तो उसने रणमल को उसकी पुत्री का विवाह उसके छोटे भाई रज्जब के साथ करने को बाध्य किया। राजा रणमल द्वारा यह प्रस्ताव ठुकरा दिया गया। इस पर गाजी तुगलक ने वहां सेनाएं भेज दी। चारों ओर से नगर घेर लिया गया। अपने पिता व नगरवासियों को केवल अपने कारण संकट में फंसा देख राजकुमारी ने पिता से कहा कि यदि मेरी खुशी की बलि से आपका राज्य विनाश से बच सकता है तो मैं इस विवाह के लिए तैयार हूँ। इसी राजपूत कन्या से फिरोज तुगलक का जन्म हुआ। बचपन में इसका नाम कमालुद्दीन था तथा इसकी माता बीबी नैला के नाम से जानी गई। जब वह सात वर्ष का हुआ तो उसके पिता रज्जब का देहांत हो गया। युवा होने पर उसे युद्ध विद्या तथा प्रशासन की शिक्षा दी गई। उसका प्रथम विवाह एक राजपूत कन्या के साथ हुआ तथा दूसरा विवाह कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी की पुत्री से हुआ। तेरह सौ छियालीस ईस्वी में मोहम्मद तुगलक गुजरात के विद्रोह को दबाने गया तो उसे दिल्ली का प्रशासन बनाकर गया। उसे नायब अमीर हाजिब के पद पर नियुक्त किया गया। इस प्रकार स्पष्ट है कि मोहम्मद तुगलक का अपने चचेरे भाई के प्रति प्रेम तथा पूर्ण विश्वास था। अब हम उसके राज्यारोहण की तरफ प्रकाश डालते हैं। मोहम्मद तुगलक के मरते ही उसके विशाल साम्राज्य में चारों ओर उपद्रव होने लगे। कई प्रांत तो उसके शासनकाल में ही स्वतंत्र हो गए थे, कुछ राज्य उसकी मृत्यु पर स्वतंत्र हो गए।
अन्य अमीर भी उससे स्वतंत्र होने का प्रयास करने लगे। मोहम्मद तुगलक का स्वामी भक्त मंगोल नेता अल्तून बहादुर भी सुल्तान के कैंप को लूटने तथा राज्य का स्वामी बनने का सपना देखने लगा। इस प्रकार तुगलक वंश के अस्तित्व के लिए बड़ा कठिन समय प्रस्तुत हुआ। मोहम्मद बिन तुगलक के कोई पुत्र नहीं था। इस बात ने इस समस्या को और भी जटिल बना दिया। ऐसे कठिन समय में राज्य लोभ से वशीभूत हो स्वर्गीय सुल्तान की बहन खुदा बंद ज़्यादा ने भी अपने पुत्र दादर मलिक को सुल्तान बना दिया। परंतु तुगलक वंश के वास्तविक राज्य भक्त अमीरों ने विचार किया कि इस कठिन समय में ऐसा शक्तिशाली नेता निर्वाचित करना चाहिए जो तुगलक वंश को विनाश से बचा सके। बदायूनी लिखता है कि फिरोज के आचरण तथा व्यवहार से उलेमा वर्ग भी प्रसन्न था। अतः उन्होंने फिरोज के समक्ष सुल्तान बनने का प्रस्ताव रखा। वह उस समय शिविर में मौजूद था। एकांत प्रिय तथा धार्मिक वृत्ति का होने के कारण उसने इस प्रस्ताव को प्रथम बार अस्वीकार कर दिया। परंतु जब अमीरों ने उसे बहुत अनुरोध किया तो वह 22 मार्च तेरह सौ इक्यावन को गद्दी पर बैठने को राजी हुआ। बर्नी की तारीख फिरोज शाही से यह विदित होता है कि मोहम्मद बिन तुगलक की भी इच्छा फिरोज को ही सुल्तान बनाने की थी। फिरोज के राज्याभिषेक के विषय में अब्दुल्ला सरहिंद अपनी पुस्तक तारीख मुबारक शाही में लिखता है, मंगल 22 मार्च तेरह सौ इक्यावन ईस्वी को सिंध नदी के किनारे फिरोज गद्दी पर बैठा। उसके दरबार में चारों ओर से आदमी एकत्र हुए। सरदार और सामंतों ने हृदय से उसकी प्रभुता को स्वीकार किया और उसके प्रति अपनी स्वामी भक्ति प्रस्तुत की। छात्रों, अब हम देखेंगे फिरोज जब गद्दी पर बैठा तो उसके क्या उद्देश्य थे, वो किन नीतियों को लेकर आगे बढ़ना चाहता था। तो फिरोज के उद्देश्यों में जो प्रमुख उद्देश्य हैं वो इस प्रकार हैं। वह लोक हितकारी कार्य करना चाहता था। दूसरा, वह धार्मिक प्रवृत्ति का व्यक्ति था, अतः वह शासन में अधिक महत्व धार्मिक कार्यों को देना चाहता था। कुछ इतिहासकारों ने कहा है कि चूंकि वह एक राजपूत महिला यानी हिंदू महिला का पुत्र था, तो वह तुर्की अमीरों और उलेमा को यह दिखाना चाहता था कि मैं भी किसी मुस्लिम आदमी से कम नहीं हूँ, मतलब कि मेरा मुस्लिम धर्म में या इस्लाम धर्म में दूसरे लोगों से कम विश्वास नहीं है। इसलिए उसने धर्म के प्रति कुछ ज़्यादा ही कट्टरता दिखाई।
तीसरा, वह अपना प्रशासन कुरान की आयतों के अनुसार चलाना चाहता था। चौथा, वह मोहम्मद तुगलक के द्वारा की गई त्रुटियों को दोहराना नहीं चाहता था। पांचवा, जनता की भलाई के लिए वह उसकी आर्थिक अवस्था सुधारना तथा राज्य में आंतरिक शक्ति स्थापित करना आवश्यक समझता था। छठा, युद्ध करने में वह असमर्थ था, अतः वह शाही कोष की वृद्धि शांतिपूर्ण तरीकों से करना चाहता था। अब उसको गद्दी पर बैठने के पश्चात कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। हम उन कठिनाइयों पर प्रकाश डालेंगे। उसके समक्ष जो कठिनाइयाँ थी उनमें पहली कठिनाई थी सेना का अव्यवस्थित होना। मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा गठित सेना में सभी वर्गों के सैनिक थे, अतः उन सैनिकों में एकता तथा स्वामी भक्ति की भावना का अभाव था। मोहम्मद तुगलक ने तो फिर भी अपने को निरंतर युद्ध में व्यस्त रखकर सेना में एकता बनाए रखी, पर वृद्ध फिरोज के नेतृत्व में यह सेना अनुशासन में नहीं रही। अतः फिरोज के समक्ष यह भारी समस्या थी। दूसरा, मंगोलों का विद्रोह। मोहम्मद तुगलक के शासनकाल में बहुत से मंगोल दिल्ली में आ बसे थे और वे नए मुसलमान कहलाने लगे थे। सुल्तान की मृत्यु विद्रोहियों का दमन करने में ही सोंडा ग्राम में हुई थी। इस विद्रोह काल में तो ये मंगोल लोग सुल्तान का साथ देते रहे, परंतु उसके मरते ही वे कृत धन हो गए और वे फिरोज तुगलक के विरुद्ध सिंध के विद्रोहियों से मिल गए। तीसरी कठिनाई, खुदाबंद द्वारा विरोध किया जाना। खुदाबंद मृत सुल्तान की बहन थी। सुल्तान की मृत्यु के समय वह शाही खेमे में थी। उसने फिरोज के स्थान पर अपने पुत्र the power Malik को गद्दी पर बैठाना चाहा। अफीफ लिखता है, खुदाबंद ने हालांकि फिरोज का सिर अपनी गोद में रख लिया और उसने सुल्तान मोहम्मद तुगलक का ताज फिरोज को पहना दिया, परंतु यह धारणा अफीफ की है जो वास्तव में सत्य प्रतीत नहीं होती है। किंतु खुदाबंद फिरोज के सुल्तान बन जाने पर भी अपने पुत्र को सुल्तान बनाने का प्रयास करती रही। चौथा, मीर अयाज द्वारा दूसरा उत्तराधिकारी प्रस्तुत करना। जब सुल्तान फिरोज दिल्ली आ रहा था तो सिंध की सीमा पर उसे मोहम्मद तुगलक के वजीर अहमद अयाज का एक पत्र मिला। उसने सुल्तान फिरोज को यह लिखा था कि सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु का समाचार आते ही दिल्ली में उसके पुत्र को सुल्तान बना दिया गया है, अतः वह उसका संरक्षक पद को स्वीकार कर ले। इस पत्र ने सुल्तान फिरोज को उलझन में डाल दिया।
पांचवा, असंतुष्ट जनता। मृत सुल्तान की विभिन्न योजनाओं व कठोर शासन से जनता परेशान थी। अतः जनता मोहम्मद तुगलक द्वारा निर्मित नियमों की अवहेलना कर रही थी और राज्य में अव्यवस्था फैल रही थी। छठा, रिक्त खजाना। जैसा कि व्यक्त किया जा चुका है, मोहम्मद बिन तुगलक ने सारा शाही कोष विभिन्न लड़ाइयाँ लड़कर खाली कर दिया था। यद्यपि खजाने को भरने के लिए सुल्तान ने कई कर बढ़ाए थे, वह हिंदुओं पर नए कर लगाए, पर वह उसे भर नहीं सका था। अतः राज्य की दयनीय आर्थिक अवस्था भी फिरोज के लिए एक चुनौती बन गई थी। छठा, अमीरों, सातवीं कठिनाई, अमीरों व उलेमाओं का भय। अमीर लोग भी केवल फिरोज को ही राज्य का वास्तविक अधिकारी नहीं मानते थे। उलेमा तो मोहम्मद के कट्टर शत्रु हो गए थे। अतः फिरोज के समक्ष ये कठिनाई थी कि वह उन उन उलेमाओं को कैसे संतुष्ट किया जाए। परंतु इन सब कठिनाइयों के होते हुए भी फिरोज घबराया नहीं। वह अपने शासन को व्यवस्थित करने में जुट गया। अंत में अधिकांश लोगों ने फिरोज तुगलक को ही राज्य का उत्तराधिकारी मान लिया। जब वह दिल्ली पहुँचा तो उसका नगरवासियों द्वारा भारी स्वागत किया गया। मार्ग में पड़ने वाले सुन्नी संतों की मज़ारों पर वह दर्शन करने गया। उसने जीवित संतों का सम्मान किया। इस प्रकार उसने सुन्नी मुसलमानों को अपने पक्ष में कर लिया। मार्ग में उसने काफ़ी धन बांटा। इसके परिणाम स्वरूप उसके विरोधी उसके समर्थक बन गए। बर्नी ने फिरोज के इस प्रकार राज्य प्राप्त कर लेने को रक्तहीन क्रांति बताया है। दिल्ली पहुंचकर उसने सब लोगों का ऋण माफ कर दिया और ख्वाजा जहां ने अपने समर्थन में जिन लोगों को धन बांट दिया था, उनसे फिरोज ने धन वापस नहीं लिया। उसकी इस नीति से दिल्ली वासी भी उसके समर्थक बन गए। उसने सैंतीस वर्ष राज्य किया। सुल्तान फिरोज के इस दीर्घ शासनकाल में मेहदी हुसैन ने दो भागों में व्यक्त किया है। प्रथम काल तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ इकहत्तर ईस्वी। यह वह काल था जबकि उसका प्रशासन गौरवमय रहा, देश में शांति और समृद्धि रही। दूसरा काल तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी तक था। यह काल उसे अच्छा सिद्ध नहीं हुआ। इस काल में राज्य में चारों ओर विद्रोह हुए और भ्रष्टाचार व्याप्त हो गया। छात्रों, अब हम फिरोज तुगलक की गृह नीति पर प्रकाश डालेंगे। गृह नीति के अंतर्गत हम राज शासन व्यवस्था और राजत्व सिद्धांत पर आज प्रकाश डालेंगे। आगे हम उसके अन्य जो गृह नीति की <clears throat> नीतियाँ, गृह नीति के अंतर्गत जो कार्य किए उन पर प्रकाश डालेंगे, जिसमें सिंचाई की व्यवस्था, सार्वजनिक निर्माण कार्य, न्याय तथा परोपकारी कार्य, सुल्तान और उलेमा, शिक्षा और साहित्य और उसकी अन्य नीतियाँ जिसमें उसने जन कल्याण के कई कार्य किया, उस पर हम प्रकाश डालेंगे। तो अभी हम देखते हैं उसकी शासन व्यवस्था। तेरह सौ इक्यावन ईस्वी के अंत में फिरोज ने निर्विवाद दिल्ली में प्रवेश किया। नागरिकों द्वारा स्वागत किए जाने पर उसने सुख की सांस ली और मलिक मकबूल को अपना प्रधानमंत्री नियुक्त किया और उसे खाने जहां की पदवी से विभूषित किया। वह तेलंगाना का ब्राह्मण था और कुछ समय पूर्व ही वह सुल्तान मुसलमान बना था। खाने जहां मलिक मकबूल वह प्रशासन कार्य में योग्य था, अतः उसकी सहायता से फिरोज ने प्रशासनिक कार्य आरंभ किए। सुल्तान ने सर्वप्रथम प्रजा को प्रसन्न करने का प्रयास किया। मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषकों को जो धन उधार दिया था वह ऋण मलिक मकबूल तथा ख्वाजा हिसामुद्दीन की मंत्रणा से माफ़ कर दिया गया। हिसामुद्दीन को सुल्तान ने भूमि कर व्यवस्था का भार सौंपा। दूसरे फिरोज ने मोहम्मद की भांति जनता से कोई धन नहीं छीना। इसके विपरीत उसने जनता में धन वितरित किया। उसने कुरान पर पूर्ण आचरण करने का आश्वासन दिया। इसके परिणाम स्वरूप दिल्ली के लोग जो अधिकांश सुन्नी मुसलमान थे सुल्तान से प्रसन्न हो गए। नई नियुक्तियों में उलेमाओं को प्रधानता दी गई। मृत सुल्तान मोहम्मद तुगलक द्वारा उत्पीड़ित व मारे गए मुसलमान अमीरों के बच्चों को उसने हर्जाना दिया। इसके अतिरिक्त उसने जनता को न्याय भी प्रदान किया। इस प्रकार उसने समस्त जनता पर लौकिक शासक के रूप में तथा मुसलमान जनता पर लौकिक व धार्मिक शासक के रूप में शासन करना आरंभ किया। अब छात्रों हम देखेंगे उसके राजत्व का सिद्धांत। फिरोज तुगलक ने अपने आप को सल्तनत का ट्रस्टी कहा था। वह अपने आप को खलीफा का नायब कहता था। फिरोज ने अपने खुतबे में पूर्ववर्ती सुल्तानों का नाम जोड़ा व खलजियों का वैधानिक उत्तराधिकारी बताने का प्रयास किया। उसने सांप्रदायिक राज व्यवस्था के सिद्धांत को पुनः स्थापित किया। इस्लामिक कानूनों के अनुसार संवैधानिक राजतंत्र एवं शासन व्यवस्था की स्थापना की। तो छात्रों, ये थी उसकी शासन व्यवस्था और राज राजत्व सिद्धांत। उसकी गृह नीति में और क्या-क्या विशेषताएं थी उसका वर्णन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।